Hello student, I am Tamanna from Vishwas Navsharda Public School Bhuna. Today we are going to start chapter number 16 of class 8 light. देखिए लाइट आप लोगों को पता है कि क्या है। सोर्स ऑफ एनर्जी है या एनर्जी की एक फॉर्म है जिससे हम अपने चारों ओर के वर्ल्ड को देख पाते हैं। तो let we start. We know that light is a form of energy. It enables us to see the world around us. मतलब इसकी वजह से हम हमारे चारों ओर क्या करते हैं, पूरे वर्ल्ड को देख पाते हैं। In the absence of light, light की एब्सेंस में हम किसी भी चीज को नहीं देख पाएँगे। Let us understand how light enable us to see things around us. हम इस चीज को अंडरस्टैंड करेंगे कि लाइट से हम हमारे चारों ओर की चीजों को किस तरह से देख पाते हैं। देखिए, when light falls on any object, जब लाइट किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर फॉल होगी तो ऑब्जेक्ट क्या करेगा, लाइट को रिफ्लेक्ट करेगा, ठीक है, सभी डायरेक्शन में, जिसकी वजह से हम लोग देख पाते हैं। देखिए यहाँ से जब सनलाइट इसके ऊपर फॉल होगी फ्लावर के ऊपर, तो ये क्या कर रहा है, लाइट को रिफ्लेक्ट कर रहा है, और फिर फ्लावर की जो रिफ्लेक्शन वाली लाइट है वो हमारी आईज तक जाएगी, तभी हम इसको क्या करेंगे, देख पाएँगे। अगर मान लो ये डार्क में पड़ा और हम लाइट में खड़े हैं, तो क्या हम इस फ्लावर को देख पाएँगे? नो, क्योंकि ये क्या है, लाइट को रिफ्लेक्ट नहीं करेगा, तभी हम इसे नहीं देख पाएँगे। कोई भी ऑब्जेक्ट अगर हमें दिख रहा है तो मीन्स वो लाइट में है, अगर वो लाइट में नहीं है तब तक हम उसे नहीं देख पाते, क्योंकि जब तक वो लाइट को रिफ्लेक्ट नहीं करेगा तब तक उसका रिफ्लेक्शन हमारी आईज तक नहीं पहुँच पाएगा और हम उसे नहीं देख पाएँगे। When the sunlight reflected by the object enter our eyes, we are able to see the object. मतलब कि जब क्या है, सनलाइट, कोई भी ऑब्जेक्ट सनलाइट को रिफ्लेक्ट करेगा और वो रिफ्लेक्टेड लाइट हमारी आईज में एंटर करेगी और हम उस ऑब्जेक्ट को देख पाएँगे। Thus light enable us to see the object from it which it reflect. मतलब कि इस तरह से लाइट की वजह से हम किसी भी ऑब्जेक्ट को देख पाते हैं जो क्या है, लाइट को रिफ्लेक्ट करेगा। नेक्स्ट देखिए, when light travelling in a medium falls on a surface, जब लाइट किसी मीडियम में ट्रेवल कर रही है और किसी भी सरफेस पे फॉल होती है तो it returns back in same medium, ये क्या है, उसी मीडियम में वापस आ जाती है। इस फिनोमिना को हम क्या बोलते हैं, sending the light ray back, reflection of light. ये आप लोग सेवन क्लास में भी पढ़ चुके हैं। रिफ्लेक्शन क्या होता है कि किसी भी सरफेस पे लाइट का टकराना और वापस उसी मीडियम में चले जाना, उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, रिफ्लेक्शन बोलेंगे। मान लो कि ये कोई शाइनिंग सरफेस है, यहाँ पे लाइट आई, यहाँ से टकराई और इसी डायरेक्शन में वापस चली गई, ठीक है।
इस चैप्टर में हम लाइट और रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट के बारे में डिस्कस करेंगे। तो ये एक एक्टिविटी है to study the reflection of light from plane mirror. हमने क्या है, प्लेन मिरर से लाइट का रिफ्लेक्शन स्टडी करना है। हम लोग ओनली डायग्राम के थ्रू समझेंगे और ये डायग्राम के बाद, डायग्राम को अंडरस्टैंड करने के बाद आपको पूरी एक्टिविटी रीड करनी है। देखिए, उससे पहले मैं आपको दो तीन टर्म्स बता देती हूँ, वो आप सेवन्थ क्लास में भी पढ़ चुके हैं। इंसिडेंट रे क्या होती है? इंसिडेंट रे होती है कि जो लाइट रे किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर फॉल हो रही है, ठीक है, जैसे ये थी, ये इस ऑब्जेक्ट के ऊपर फॉल हो रही है तो इसे हम क्या बोलेंगे? इंसिडेंट रे। लाइट सोर्स से आ रही है ये रे, यहाँ पे फॉल हो रही है तो उसे हम बोलेंगे इंसिडेंट रे। यहाँ से ये रिफ्लेक्ट होके वापस जा रही है, इसे हम क्या बोलेंगे? Reflected ray. This is incident ray, this is reflected ray. और जो ये रे, मतलब इसके बीच का परपेंडिकुलर हो गया ये, ठीक है। अब इंसिडेंट रे जो इस परपेंडिकुलर के साथ एंगल बनाएगी उसे हम क्या बोलेंगे? एंगल ऑफ इंसिडेंस, ठीक है। और जो रिफ्लेक्ट, रिफ्लेक्टेड रे इस परपेंडिकुलर के साथ एंगल बनाएगी उसे हम क्या बोलेंगे? एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, are बोलेंगे, ठीक है। अब ये बीच वाली लाइन जो है ये कुछ नहीं है, बस इंसिडेंट रे और रिफ्लेक्टेड रे के बीच में हमने एक परपेंडिकुलर अपने आप से ही ड्रॉ किया है। इधर वाला एंगल ऑफ इंसिडेंस, इधर वाला एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। देखिए यहाँ पे क्या है, लाइट सोर्स है एक नैरो स्लिट में, ठीक है, सोर्स ऑफ लाइट हो गया। ये हमने प्लेन मिरर ले लिया, यहाँ से इंसिडेंट रे इसके ऊपर फॉल हुई, ठीक है। ये क्या हो गया, पॉइंट, पॉइंट ऑफ इंसिडेंस। यहाँ से ये रिफ्लेक्टेड हो गई बाहर, मतलब वापस से रिफ्लेक्ट उसी मीडियम में, तो ये रिफ्लेक्टेड रे हो गई। तो इसके बीच का जो है वो नॉर्मल हो गया, इसे हम ओ बोलेंगे। ये एम एम डैश क्या है, मिरर है, तो ये angle of incidence, angle of reflection, ये फिनोमिना है प्लेन मिरर से रिफ्लेक्शन का, ठीक है। क्या हुआ, जब लाइट सोर्स से लाइट फॉल हो रही है इसके ऊपर इंसिडेंट रे है, फिर ये प्लेन मिरर से जब टकराएगी वापस उसी मीडियम में मुड़ जाएगी, वो रिफ्लेक्टेड रे है। जो इंसिडेंट रे एंगल बनाएगी वो एंगल ऑफ इंसिडेंस, और जो रिफ्लेक्टेड रे एंगल बनाएगी वो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। तो स्टूडेंट यही है इस पूरी एक्टिविटी में, आप लोगों को ये रीड कर लेनी है, आपको अच्छे से समझ आ जाएगी। इंसिडेंट रे बता दिया आपको क्या होती है कि जो लाइट फॉल हो रही है उसे हम इंसिडेंट बोलते हैं। इसमें इंसिडेंट रे कौन सी है, ए, और रिफ्लेक्टेड रे कौन सी है, बी ओ।
ठीक है, पॉइंट ऑफ इंसिडेंस कौन सा है कि ऐसा पॉइंट जो इंसिडेंट रे बना रही है रिफ्लेक्टिंग सरफेस के साथ, उसे पॉइंट ऑफ इंसिडेंस बोलते हैं। ठीक है, एंगल ऑफ इंसिडेंस जो इंसिडेंट रे नॉर्मल के साथ बना रही है, नॉर्मल क्या है, इन दोनों के बीच की परपेंडिकुलर लाइन है। और एंगल ऑफ इंसिडेंस जो इंसिडेंट रे परपेंडिकुलर के साथ एंगल बना रही है उसे हम angle of incidence. Angle of reflection जो परपेंडिकुलर रिफ्लेक्टेड रे के साथ एंगल बना रहा है उसे एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन बोलेंगे। देखिए ये हो गया, ये हो गया। नॉर्मल जो बीच में राइट एंगल पे परपेंडिकुलर लाइट ड्रॉ करेंगे, ये भी हमने देख लिया, ये भी देख लिया। तो स्टूडेंट ये आपको यहाँ तक ये लेसन रीड कर लेना है और अच्छे से रीड करना है, और ये सारी डेफिनेशन जो है वो आपको आनी चाहिए, और ये सारे पॉइंट आपको इस डायग्राम में पता होने चाहिए कि कौन सा पॉइंट कौन सा है और कौन सी रे कौन सी है। Thank you, bye bye, keep studying.